सो हेलो गाइस, स्वागत है आप लोग इस नए वीडियो में। और इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि आप लोग GoD praveen yt की तरह अपने ओवरले को कैसे बना सकते हैं, जो कि आप लोग को स्क्रीन पे देखने के लिए मिल ही रहा होगा। सो गाइस, इस ओवरले को बनाने में मुझे बहुत ही मेहनत लगा गाइस, क्योंकि मैंने इसे फुल डिटेल में बनाया है। सो गाइस, वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखना और एक कमेंट और एक लाइक किए बिना तो बिल्कुल मत जाना। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरह के अमेजिंग कॉन्टेंट हम लोग चैनल पर आते रहती है। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं without wasting any more time. So let's go into the video. So सबसे पहले गाइज आप लोग को यहाँ से अपने पी एस टच एप्लीकेशन में आ जाना है। इसका लिंक आप लोग को पिन कमेंट में मिल जाएगा। सो, यहाँ पे आ जाने के बाद गाइज आप लोग को प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है, फोटो लाइब्रेरी में आ जाना है और यहाँ से गाइज आप लोग को पैक में एक बैकग्राउंड मिल जाएगी, उसे आप लोग को इंपोर्ट कर लेना है। सो गाइज आप लोग को कुछ करना नहीं है गाइज, मैंने सब चीज़ पहले से यहाँ पे बना के रख दिया है, आप लोग को बस डाउनलोड एंड इंपोर्ट करना है। सो गाइज इसके बाद आप लोग को एक और पीएनजी को इम्पोर्ट कर लेना है, तो मैं यहाँ पे इम्पोर्ट कर लेता हूँ, आप लोग भी इम्पोर्ट कर लीजिएगा। सो ये वाली पीएनजी को इंपोर्ट कर लेने के बाद गाइज आप लोग को एक और पीएनजी को इंपोर्ट कर लेना है, जो हम लोग की सोशल मीडिया की सेक्शन होती है वो वाली। ये इंपोर्ट कर लेने के बाद गाइज आप लोग को यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है और प्लस वाला आइकन पे क्लिक करने के बाद गाइज आप लोग को फोटो लाइब्रेरी वाले ऑप्शन पे आ जाना है। और यहाँ पे आ जाने के बाद गाइज आप लोग को जो हमारी नेम वाली होती है गाइज, आप लोग वहाँ पिक्सल लैब से बना सकते हैं। आप लोग को फॉन्ट मिल जाएगी गाइज पैक में ही, आप लोग जाके आराम से इसे बना सकते हैं। इसे बनाना कोई बड़ी बात नहीं है गाइज, इसलिए मैं बना के भी नहीं दिखाया हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो जाए। सो, या ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग को यहाँ पे जो बगल में बॉक्स दिख रही होगी गाइज वाइट कलर की, वहाँ पे आप लोग को इसे एडजस्ट कर देना है। एडजस्ट कर देने के बाद गाइज आप लोग अपने सेकंड वाली जो नेम होगी उसे भी आप लोग यहाँ पे नीचे वाले बॉक्स में एडजस्ट कर लीजिएगा। मैं इसी को ही डुप्लीकेट बना के नीचे वाले बॉक्स में एडजस्ट कर लेता हूँ। सो यहाँ पे देख सकते हैं गाइज, ये हो जाने के बाद आप लोग यहाँ से डन कर लीजिएगा। और डन कर लेने के बाद गाइज अगर आप लोग को यहाँ पे कुछ अलग से अपना सोशल मीडिया रखना है, सो उसके लिए गाइज आप लोग यहाँ से शो पॉइंटर कॉन कर लीजिएगा और कुछ इस तरह से इसे सेलेक्ट कर लीजिएगा गाइज, जैसे कि मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ। और यहाँ पे सेलेक्ट कर लेने के बाद गाइज आप लोग को यहाँ से फिल एंड कलर में जाना है, उस लेयर पे जाके एंड यहाँ से आप लोग रेड कलर फिल कर दीजिएगा। और उसके बाद गाइज आप लोग चाहें तो मैं बहुत सारी पीएनजी मिल जाएगी गाइज सोशल मीडिया की, उसे आप लोग यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं और लगा सकते हैं गाइज। लेकिन वहाँ पे गाइज GoD praveen की वाइट GoD praveen के ओवरले में वहाँ पे एफ बी है गाइज, तो मैं यहाँ पे एफ बी का ही लोगो लगाया हूँ। सो आप वहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद गाइज आप लोगों को प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके अपने लोगो को इंपोर्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपने आ, मतलब GoD praveen के वाई टी को के लोगो को इंपोर्ट कर लेता हूँ, आप लोग अपने लोगों को इंपोर्ट कर लीजिएगा। और गाइज कुछ इस तरह से वहाँ पे एडजस्ट कर लीजिएगा जहाँ पे उनका लोगो रहता है। सो ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग देख सकते हैं थोड़ी सी लेफ्ट में और राइट में स्पेस बचती है, आप लोग वहाँ पे U P I I D ये सब रख सकते हैं। सो ये सब हो जाने के बाद गाइज आप लोग को सारे लेयर को ऑफ कर देना है और एक एक करके सारे लेयर को सेव कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे सबसे पहले लोगो को यहाँ पे सेव कर लेता हूँ गाइज, आप लोग भी यहाँ पे सेव कर सकते हैं।
सो ये जाने के बाद गाइज लोगों को सेव करने के बाद मैं यहाँ पे लोगों को हाइड करूँगा और यहाँ से जो नेम वाली हम लोग की जितनी भी सेक्शन थी उसे अनहाइड करके यहाँ पे सेव कर लूँगा। सो आप लोग भी यहाँ पे सेव कर लीजिएगा, बाकी तो आप लोग को पैक में मिल ही जाएगा। सो मैं यहाँ पे इसे भी पीएनजी बना के ऐसे सेव कर लेता हूँ। सो ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग को यहाँ पे काइन मास्टर एप्लीकेशन में आ जाना है और यहाँ पे आ जाने के बाद गाइज आप लोग को यहाँ से प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है न्यू प्रोजेक्ट पे जाके, और यहाँ से गाइज आप लोग को नेक्स्ट वाले आइकन पे क्लिक करना है। और ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग को एक वीडियो मिल जाएगी गाइज, इसको आप लोग को इंपोर्ट कर लेना है, क्योंकि गाइज यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारी मैंने यहाँ पे इफेक्ट लगा दी है जो GoD praveen yt के ओवरले पे होती है, सेम इफेक्ट मैंने लगा दी है गाइज। उसके बाद आप लोग जो जो यहाँ पे पीएनजीज बनाए थे उसे आप लोग को यहाँ से इंपोर्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ और उसके बाद गाइज आप लोग इसके टाइम ड्यूरेशन को भी फुल कर लीजिएगा। सो यहाँ पे मैं इसे भी फुल कर लेता हूँ और एक और हम लोग की जो लोगो थी एंड स्पाइक्स वाली जो पीएनजी थी उसे भी मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। सो या यहाँ पे आप लोग को लोगो इंपोर्ट नहीं करना है गाइज, आप लोग को यहाँ से बैक आ जाना है। सो मैं यहाँ पे पहले आप लोग को बैक आ जाता हूँ गाइज और यहाँ पे आप लोग को फिर से क्रिएट न्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से गाइज आप लोग को इमेजेस में आना है और यहाँ से आप लोग कोई भी कलर को इंपोर्ट कर सकते हैं। इंपोर्ट करने के बाद गाइज आप लोग को टाइम ड्यूरेशन का खास ख्याल रखना है गाइज। आप लोग को 8.012 के सेकेंड्स पे ही आप लोग को इसके टाइम ड्यूरेशन को रखना है, क्योंकि हम लोग का जो बैकग्राउंड वाली वीडियो थी वो इतनी ही टाइम ड्यूरेशन की थी, तो आप लोग को सेम होनी चाहिए ताकि आउट एनिमेशन और इन एनिमेशन देने में कोई दिक्कत ना हो। तो मैं यहाँ पे 8.012 कर लेता हूँ। सो ये हो जाने के बाद गाइज़ आप लोग को यहाँ से ग्रीन कलर को सेलेक्ट कर लेना है गाइज़ और आप लोग को ध्यान रखना है यहाँ पे डार्क ग्रीन सेलेक्ट होना चाहिए, लाइट ग्रीन नहीं होना चाहिए। सो ये हो जाने के बाद गाइज़ आप लोग यहाँ पे इस वाले प्रोजेक्ट में आप लोग को अपने लोगों को इंपोर्ट करना है और यहाँ से फुल टू स्क्रीन कर देना है। उसके बाद गाइज़ आप लोग को इसके टाइम ड्यूरेशन को फुल कर लेना है और ये हो जाने के बाद गाइज़ आप लोग को लेयर वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पे आ जाने के बाद गाइज़ आप लोग को इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ से आप लोग को V H S rewind select कर लेना है। ये आप लोग को स्टोर वाले ऑप्शन पे मिल जाएगी ग्लिच सेक्शन में इफेक्ट के। और यहाँ पे हो जाने के बाद गाइज़ आप लोग कुछ इस तरह से इसे एडजस्ट कर लीजिएगा, जैसे कि मैं यहाँ पे एडजस्ट कर रहा हूँ, आप लोग भी सेम उसी तरह एडजस्ट कर लीजिएगा। उसके बाद गाइज़ आप लोग को जो इफेक्ट है उसके टाइम ड्यूरेशन को कम कर देना है और जो हमारी जो लोगों की लेयर थी गाइज़ उसको आप लोग को इन एनिमेशन में फेड दे देना है। और इसके टाइमिंग आप लोग देख सकते हैं गाइज़, मैं यहाँ पे जो रख रहा हूँ आप लोग भी सेम वही रख लीजिएगा। और इसके ग्लिच वाले सेक्शन को मैं थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज कर देता हूँ। सो या अभी थोड़ा सा अच्छा लग रहा है गाइज़, लेकिन जो हमारी जो लेयर थी गाइज़ वो थोड़ी लेट से आ रही थी, तो मैं उसके टाइम ड्यूरेशन को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दे रहा हूँ। सो या आप देख सकते हैं गाइज़ अभी मस्त लग रही है। सो इस वाले जो ग्लिच वाली लेयर थी गाइज़ उसे आप लोग को डुप्लीकेट कर लेना है और सेम आप लोग को राइट साइड में रख लेना है और यहाँ से गाइज़ आप लोगों को कर लेना है एक्सपोर्ट। सो गाइज़ मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट कर लेता हूँ।
सो ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग को यहाँ से बैक आ जाना है उसी वाले प्रोजेक्ट पे, और मैं यहाँ पे आ जाता हूँ गाइज। उसके बाद आप लोग को यहाँ से लेयर वाले ऑप्शन पे आ जाना है और उसी मीडिया को इंपोर्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ गाइज। उसके बाद गाइज आप लोग को यहाँ से फिल टू स्क्रीन कर लेना है और इसके क्रोमा की को इनेबल कर देना है। सो मैं यहाँ पे इनेबल कर देता हूँ और आप लोग को यहाँ पे सेटिंग देख सकते हैं गाइज। सबसे पहले आप लोगों को कलर को थोड़ा सा डार्क पास्ट कर लेना है और डार्क कर लेने के बाद गाइज आप लोग इसके जो परसेंटेज है उसको फिफ्टी फिफ्टी कर लीजिएगा और यहाँ से डन कर दीजिएगा। सो आप लोग देख सकते हैं गाइज बहुत ही अमेजिंग लग रहा है। सो इसके बाद गाइज आप लोग को यहाँ पे जो स्पाइक्स वाली लेयर थी गाइज उसको आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट कर देने के बाद गाइज हम लोग यहाँ से इन एनिमेशन देंगे। सो गाइज मैं यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ जो हमारी स्पाइक्स वाली थी। सो ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग को यहाँ से इन एनिमेशन में आ जाना है। सो पहले तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप लोग को यहाँ से इंटर स्लाइड डाउन वाला ऑप्शन पे आ जाना है और इसके टाइमिंग को आप लोग को 0.5 सेकंड कर लेना है। सो या ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग यहाँ पे एक आप लोग को मिल जाएगी ये वाली ग्रीन स्क्रीन, तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। सो या इंपोर्ट कर लेने के बाद गाइज आप लोग को कुछ इस तरह से इसके साइज़ को इंक्रीज़ कर देना है और पहले तो मैं इसके और साइज़ को इंक्रीज़ करूँगा गाइज थोड़ा सा, और इसके बाद गाइज आप लोग कुछ इस तरह से इसे एडजस्ट कर लेना है। सो एडजस्ट कर लेने के बाद गाइज आप लोग को इसके टाइम ड्यूरेशन को फुल कर लेना है। सो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ और ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग यहाँ से इसको ब्रिंग टू फ्रंट कर लीजिएगा। सॉरी गाइज जो हमारी लोगो वाली थी गाइज उस वाली लेयर को आप लोग को ब्रिंग टू फ्रंट कर लेना है। और ये हो जाने के बाद गाइज आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग का जो ओवरले है वो तैयार हो चुका है और इसे आप लोग स्ट्रीम में यूज़ कर सकते हैं। सो इसके बाद गाइज आप लोग यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। So that is for today guys. अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना गाइज, क्योंकि मैं इस तरह की जो क्रिएशन है वहाँ पे मैं शेयर करते रहता हूँ। सो गाइज अगर आप लोगों को जोनाथन की तरह गेमिंग एनिमेटेड ओवरले बनाना सीखना है तो आप लोग लेफ्ट वाले वीडियो को क्लिक करके देख सकते हैं। और गाइज अगर आप लोग को मास्कोट लोगो बनाना सीखना है गाइज तो आप लोग राइट वाले वीडियो को क्लिक करके देख सकते हैं। सो गाइज मैं मिलता हूँ किसी ऐसी अमेजिंग सी वीडियो पे।